नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सबका New light with Deepak में बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले तो मैं आपसे माफ़ी चाहता हूं कि दो दिन वीडियो नहीं बना सका, विलंब हो गए, उसके कारण थे, शायद कारण बताकर मैं आपको दुखी नहीं करना चाहता, लेकिन अब पूरी कोशिश रहेगी कि एब्सेंट ना रहूं। आज हम लोग पढ़ेंगे संविधान का अनुच्छेद 20। हमने समानता का अधिकार, मौलिक अधिकारों में समानता का अधिकार पढ़ा। उसके बाद सेकंड जो हमारी मौलिक अधिकार है वो है स्वतंत्रता का अधिकार, तो वो है अनुच्छेद 19, 20, 21 और 22। अनुच्छेद 19 को हमने विस्तार से पढ़ा था, एक ही वीडियो में पूरा पढ़ाया था। उसी में आरटीआई आएगा, प्रेस की स्वतंत्रता, दुनिया भर की चीज़ें सब हैं उसमें। आज है अनुच्छेद 20, बहुत महत्वपूर्ण है, इसीलिए सिर्फ इस वीडियो में अनुच्छेद 20 की ही चर्चा होगी। देखिए, मेरे पढ़ाने का उद्देश्य ये है कि आप संविधान को अच्छे से समझ सकें, ये न रहे कि मैंने संविधान पढ़ लिया लेकिन ये ये चीज़ें छूट गई। मैं चाहता हूं कि समय भले लग जाए, लेकिन जो आप पढ़ें सॉलिड पढ़ें और दोबारा पढ़ने की नौबत न आए, एक ही बार में सब क्लियर हो जाए। एक ही बार समय दीजिए, बार बार समय मत दीजिए। इसके लिए चाहे एक ही बार में समय ज़्यादा लग जाए, कोई दिक्कत नहीं है। तो अनुच्छेद 20, अनुच्छेद 20 में लिखा क्या है? दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, protection in respect of conviction, दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। इसका मतलब क्या है अभी मैं आपको बताता हूं। अनुच्छेद 20 के तीन भाग हैं, यानी अनुच्छेद 20 में तीन बातें लिखी गई हैं। अनुच्छेद 20 का एक में लिखा है कार्योत्तर विधियों से संरक्षण, दूसरे में लिखा है दोहरे दंड से संरक्षण, और तीसरे में लिखा है आत्म अभिशंसन से संरक्षण। ये तीनों क्या है मैं अभी आपको अंग्रेजी में भी लिख के दिखाऊंगा। तो मैं एक एक करके इन तीनों को समझता हूं, क्योंकि एक साथ तीनों को समझने में परेशानी होगी, इसलिए एक एक पॉइंट को आप समझिए। देखिए, अनुच्छेद 20 में, अनुच्छेद 20 का एक हमने लिखा है कार्योत्तर विधियों से संरक्षण, protection from ex post facto law, कार्योत्तर विधियों से संरक्षण। इसके पहले जो शुद्ध शुद्ध अनुच्छेद 20 था उसमें लिखा है कि दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, किसके दोष सिद्धि के? अपराधों के दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। इसका मतलब सरल भाषा में आपको बताएं, किसी व्यक्ति को अगर दोषी पाया जाता है तो उसको क्या-क्या संरक्षण संविधान ने दिया है। जैसे आपको पुलिस पकड़ती है एक क्रिमिनल के केस में, या एक रेप के केस में, या एक चोरी के केस में, किसी भी केस में आपको पुलिस पकड़ती है तो आपको संविधान क्या-क्या अधिकार देता है आपके संरक्षण के लिए, और ये अधिकार पूरा आपको सजा पाने तक में काम करेगा, मदद करेगा। तो वो है पहला कार्योत्तर विधियों से संरक्षण। इसका मतलब ये हुआ यानी कोई भी व्यक्ति अगर पकड़ा जाता है तो उस पर जो दोष है, उस पर जो मुकदमा चलेगा, वो उस समय, जिस समय उसने वो दोष किया था, जिस समय उसने गलत काम किया था, उसके लिए जो सजा का प्रावधान था उसके हिसाब से केस चलेगा, उसके हिसाब से सजा होगी, न कि बाद में बनाई गई विधि के हिसाब से। जैसे मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूं। मान लीजिए ए नाम का एक व्यक्ति है, बी नाम का एक व्यक्ति है। अब भारत सरकार ने यानी कि संसद ने एक विधि बनाई, दांडिक विधि। विधि ये है, मैं आपको ऐसा उदाहरण देता हूं जो बहुत चर्चित हो। विधि ये है कि 16 वर्ष से ऊपर अगर कोई लड़का है, किशोर है, और वह रेप का आरोपी है, तो उसे उम्र कैद या फिर फांसी होगी। और यह नियम लागू हुआ, मान लीजिए आज 11 जुलाई 2021 से। ध्यान से समझिएगा, 11 जुलाई 2021 से एक नियम लागू हुआ, विधि लागू हुई कि 16 साल से ऊपर के व्यक्ति अगर रेपिस्ट हैं, यानी रेप के कांड में पकड़े जाते हैं, तो उनको फांसी होगी, सीधा सीधा उनको फांसी होगी। और इसके पहले यानी कि 11 जुलाई के पहले भी नियम था रेप पर, और वहां नियम ये था कि अगर 18 वर्ष से ऊपर व्यक्ति है तब उसको फांसी होगी, अन्यथा 18 वर्ष के नीचे है तो सिर्फ 3 वर्ष का कारावास होगा। अब समझिए, यहां पर दो बच्चे हैं। ए नाम का जो लड़का है उसकी उम्र है 17 वर्ष और इसने 10 जुलाई को यही जुर्म किया 2021 में। इसकी उम्र 17 वर्ष है, इसने 10 जुलाई को यही जुर्म किया, रेप किया किसी का। बी नाम का व्यक्ति है, इसने 12 जुलाई को यही जुर्म किया और इसकी उम्र है 17 वर्ष, इसकी उम्र है 17 वर्ष, इसने 12 जुलाई को कांड की। ये जो बात लिखी गई है, जब तक इसको प्रैक्टिकल नहीं समझेंगे ना, समझ में ही नहीं आती। ये लोग पढ़ लेते हैं, पढ़ करके याद कर लेते हैं, आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली उनको समझ में नहीं आती। प्रैक्टिकली ये है, सत्रह जुलाई, सॉरी, सत्रह वर्ष का व्यक्ति दस जुलाई को यही जुर्म किया, पकड़ा गया, न्यायालय में मुकदमा इसका चल रहा है, अब सुनवाई हो रही है। बारह जुलाई को बी भी इसी जुर्म पकड़ा गया। अब दोनों को मान लीजिए एक ही बैरक में रखा गया है, एक ही साथ सजा सुनाई जा रही है, मुकदमा चल रहा है। तो अब होगा क्या, ये जो व्यक्ति है सत्रह वर्ष का, जिसने ये जुर्म दस जुलाई को किया था, इसने जब ये जुर्म किया था तब ये फांसी वाली सजा का प्रावधान नहीं था। फांसी वाली सजा का प्रावधान तब अठारह वर्ष के ऊपर वालों को था, सोलह वर्ष के ऊपर वालों को ग्यारह जुलाई को हुआ और इसने कांड किया दस जुलाई को ही, अर्थात इसको फांसी नहीं होगी, इसको अधिकतम तीन वर्ष का ही कारावास होगा। लेकिन उसके एक ही दिन या दो दिन के बाद दूसरा वाला लड़का जो सत्रह साल का ही था, उसने वही जुर्म किया, तो अब इसको फांसी हो सकती है। दोनों एक साथ हैं, एक ही न्यायालय में मुकदमा चल रहा है, एक को तीन साल में छोड़ दिया गया, एक को फांसी हो गई। ऐसा क्यों, जबकि कांड करने में सिर्फ एक या दो दिन का फर्क है? ऐसा क्यों? यही कार्योत्तर विधियों से संरक्षण, यानी संविधान ये कहता है कि कोई भी व्यक्ति को सजा उसी अपराध के लिए मिलेगी जिस अपराध के लिए उस समय सजा का प्रावधान था, न कि बाद में बनाई गई सजा के प्रावधान के अनुसार होगा। ठीक, बात समझ में आ गई? अब देखिए इसी का ठीक उल्टा, इसी का ठीक उल्टा कर दीजिए। ठीक उल्टा का मतलब कि जैसे मान लीजिए कि पहले सजा थी पांच साल किसी जुर्म के लिए, अब सजा हो गई चार साल। तो इसका मतलब कि जो पहले जुर्म किया है वो पांच साल भुगतेगा, जो अब जुर्म कर रहा है वो चार साल ही भुगतेगा। तो इस केस में जो पहले जुर्म किया था उसकी सजा को अब के हिसाब से कम किया जा सकता है, यानी कि दंड की मात्रा में कमी हो सकती है अगर विधि में ये कह दिया गया है कि अब जो सजा है उससे अब कम है, यानी कि सजा अगर कम है तो कम हो जाएगी, लेकिन अगर सजा बढ़ गई है तो बढ़ेगी नहीं। देखिए अनुच्छेद 20 का दो में लिखा है दोहरे दंड से संरक्षण, प्रोटेक्शन फ्रॉम डबल जिपोर्डी। दोहरे दंड से संरक्षण का मतलब क्या होता है कि न्यायालय से एक व्यक्ति को अगर एक बार सजा मिल गई है तो उसे दोबारा सजा नहीं मिलेगी उसी जुर्म के लिए। दोबारा वो जुर्म करेगा, दोबारा सजा मिलेगी, तिबारा करेगा, तिबारा मिलेगी, लेकिन एक ही जुर्म के लिए उसे बार बार सजा नहीं मिलेगी। यहां एक बहुत स्पष्ट बात लिखी गई है, अभियुक्त और दंडित, अभियुक्त प्रोसिक्यूटेड और दंडित, पनिश्ड, यानी ए, ए नाम का व्यक्ति है, वह किसी भी अपराध के लिए अभियुक्त हो गया, उस पर अगर मुकदमा चलने लगा और फिर उसको दंड भी मिल गया, छः माह का, एक साल का, जैसा भी अपराध था उसके हिसाब से दंड मिल गया, तो अब उसे जीवन में कभी भी उसी जुर्म के लिए अपराध मतलब दंड नहीं मिलेगा, ये बात कही गई है। लेकिन विभागीय कार्रवाई हो सकती है, उसके विभाग के लोग दोहरा दंड उसको दे सकते हैं, लेकिन न्यायालय उसको नहीं देगा। अब यहाँ एक बात और समझ लीजिए कि अगर ए नाम का व्यक्ति अभियुक्त हो गया लेकिन उसको दंड नहीं मिला, वह निर्दोष साबित हो गया, यानी कि बच गया, और फिर उसकी दोबारा कभी फाइल खुली, फिर गहन जांच हुई, तो उसे दंड मिल सकता है, क्योंकि पहली बार वो केवल अभियुक्त हुआ था, दंड नहीं मिला था। लेकिन अगर दंड भी मिल जाए, अभियुक्त भी हुआ हो, तब उसे दोबारा दंड नहीं मिलेगा, ये बात कही गई है। आप लोग फिल्मों में, नाटकों में खूब देखे होंगे कि कोई व्यक्ति दोषी पाया जाता है, मतलब उसे पकड़ा जाता है, लेकिन साक्ष्य के अभाव में उसे न्यायालय छोड़ देती है, लेकिन वहीं पे दूसरे अफसर की तैनाती होती है दस साल के बाद या पाँच साल के बाद, तो फिर से फाइल खोली जाती है उसी, और फिर से उसकी गहन जांच होती है और उसको फांसी होती है, उम्र कैद होता है या कोई सजा मिलती है। आपने खूब देखा होगा। उसका कारण यही है कि पहली बार वो केवल अभियुक्त हुआ था, उसे दंड न्यायालय ने नहीं दिया था। अगर दंड भी दे दिया होता तब उसकी फाइल खोलने की कोई आवश्यकता नहीं थी और न ही खोली जाती। तो ये है दोहरे दंड से संरक्षण। अनुच्छेद 20 का तीन में लिखा है आत्म अभिशंसन से संरक्षण। इसका मतलब क्या है, मैं आपको सरल शब्दों में बताऊं। किसी भी व्यक्ति को जबरन इस बात के लिए नहीं मजबूर किया जाएगा कि वो अपने आप को दोषी कह दे, जैसे कि फिल्मों में खूब दिखाया जाता है, पुलिस वाले मार मार के उसको कहलवा देते हैं, या वो डर से कबूल कर लेता है ना कि मैंने ही ये जुर्म किया है, जबकि जुर्म किसी और ने किया है, मर्डर किसी और ने किया है, लेकिन उसको ज़्यादा डर है, न्यायालय कितनी सजा देगा उससे ज़्यादा डर है कि वो लोग हमको सजा दे देंगे, इसलिए या फिर पुलिस ही मार मार के उससे कहलवा देती है कि हाँ ये जुर्म हमने ही किया है। तो न्यायालय ये कहता है कि आत्म अभिशंसन यानी कि खुद को दोषी स्वीकारने से आपको संरक्षण प्राप्त होगा, यानी इसके लिए आपको प्रताड़ित नहीं किया जाएगा। लेकिन अगर व्यक्ति स्वेच्छा से जुर्म स्वीकार कर लेता है बिना किसी दबाव के, तो इस पर भी संविधान ने रोक नहीं लगाई है, यानी कि व्यक्ति स्वेच्छा से जुर्म स्वीकार कर सकता है। लेकिन अगर वो पता चल गया तो भले ही स्वीकार किया है, सजा उसी को मिलेगी जिसने किया है। लेकिन नारकोटिक्स पर, पॉलीग्राफी पर, ब्रेन प्रिंटिंग पर, इस पर रोक लगाई गई है। तो आज हम लोगों ने संविधान का अनुच्छेद 20 पढ़ा। 20 में क्या लिखा है? अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, और ये तीन प्रकार का संरक्षण मिलता है जिसके ऊपर दोष लगाया जाता है। पहला संरक्षण ये मिलता है कि उसे कार्योत्तर विधियों से ही उसे कार्योत्तर विधियों से दंड नहीं मिलेगा। यानी उस जिस समय उसने जुर्म किया था उस समय उस जुर्म के लिए क्या प्रावधान था उसके अनुसार उसको सजा होगी, न कि बाद के नियमों के अनुसार। इसका उसको संरक्षण मिलता है। दूसरे में हमने पढ़ा दोहरे दंड से संरक्षण। इसका मतलब एक व्यक्ति अगर एक जुर्म करता है तो उसको एक ही बार न्यायालय से सजा मिलेगी, दो बार नहीं मिलेगी। तीसरे में हमने पढ़ा आत्म अभिशंसन से संरक्षण, यानी कि किसी को जबरदस्ती जुर्म कबूल करने के लिए दबाव नहीं डाला जाएगा, वो अगर स्वेच्छा से करता है तो ठीक है, डीएनए कराया जा सकता है, नारकोटिक्स पॉलीग्राफी नहीं कराई जाती है, इस पर सर संवैधानिक रोक है। अब हम लोग कल पढ़ेंगे अनुच्छेद 21 और अनुच्छेद 22। तो आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।